यार सबसे पहले हम रिकॉल कर लेते हैं हमने लास्ट क्लास में क्या क्या चीजें डिस्कस कर ली थी। लास्ट क्लास में मैंने आपको ड्रिफ्ट वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट बता दिया था, मैंने आपको करंट के फॉर्मूले बता दिए थे, और हमने एक अपना लास्ट टॉपिक किया था कि बैटरी का जब चार्जिंग या डिस्चार्जिंग या ओपन सर्किट में होगा या शॉर्ट सर्किटिंग में होगा तब तब हमारे पास क्या क्या इक्वेशन आएगी। तो बस एक बार हम फटाफट वो रिकॉल कर लेते हैं, मेरे को आप इक्वेशन याद दिलाना क्या क्या इक्वेशन है। तो फर्स्ट मेरे को बताओ डिस्चार्जिंग ऑफ अ बैटरी की क्या इक्वेशन है?
E minus I R.
Very good भाई, बढ़िया। डिस्चार्ज ऑफ अ बैटरी की इक्वेशन होती है हमारे पास कि delta V is equals to EMF minus IR। मतलब इस केस में हमारा डेल्टा वी हमेशा छोटा होता है ईएमएफ के कंपैरिजन में। दूसरा, चार्जिंग ऑफ अ बैटरी, बताओ भाई what is the equation for charging of a battery?
EMF
VA minus VB equals to IR plus EMF.
Very good. Delta V is equals to EMF plus IR, मतलब अब की बार जो हमारा डेल्टा वी होगा वो ईएमएफ से बड़ा होगा। और थर्ड हमारे पास था एक ओपन सर्किट, ओपन सर्किट के लिए क्या इक्वेशन थी
Uh, VAB equals to EMF.
Sir resistance के बराबर होगा।
कि V A delta V is equals to E, क्योंकि अगर हम ओपन सर्किट की बात कर रहे हैं मतलब मैंने बैटरी को किसी भी चीज से कनेक्ट नहीं किया है, तो उस केस में कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा होगा, तो डेल्टा वी ईएमएफ के बराबर होगा। और फिर हमारे पास लास्ट केस था शॉर्ट सर्किटिंग का। शॉर्ट सर्किटिंग का मतलब है कि मैंने बस सर्किट कंप्लीट कर दिया है लेकिन मैं यूज नहीं कर रहा हूं, तो उस केस में हमारे पास डेल्टा वी जीरो हुआ करता था और इक्वेशन आती थी ईएमएफ माइनस आईआर। तो हमारे पास जो ईएमएफ होता था वो किसके बराबर हो जाता था?
I R.
आईआर के बराबर हो जाता था। डन। तो हमने यहाँ तक की चीजें कर ली थी। अब आ जाओ अपना नेक्स्ट टॉपिक कंटिन्यू करते हैं, और आज मोस्टली सारा टॉपिक बिल्कुल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक ही चलने वाला है, जैसे कि नोडल एनालिसिस, किरचॉफ रूल, आज ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। चलो उससे पहले, अब उससे पहले हम क्या पढ़ते हैं? उससे पहले भैया हम पढ़ते हैं what is the relation between, क्या क्या रिलेशन है हमारे पास बिटवीन इंटरनल रेजिस्टेंस, ईएमएफ और पोटेंशियल वगैरह, इन सब के बीच में क्या रिलेशन है। तो मैं एक डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूं, ध्यान से देखना भैया चीजें समझ में आती हैं या नहीं, क्योंकि इस इक्वेशन के बेसिस पे ही हमारे ग्राफ्स प्लॉट होंगे, उनको हमें डिस्कस करना है। मैंने कहा कि ये एक बैटरी है जिसका ईएमएफ है ई, ये एक इंटरनल रेजिस्टेंस है आर, और यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है कैपिटल आर। अब मेरे को आप ये देख के बताओ कि ये जो इंटरनल रेजिस्टेंस है और जो ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, ये दोनों सीरीज में है या ये दोनों पैरेलल में है, किस टाइप के कनेक्शन में है ये?
Series.
Sir C.
Series में है। और आपको ये चीज पता ही होगी लोअर क्लास में कि भैया हमारे सीरीज में जो बेसिकली पोटेंशियल है वो पोटेंशियल डिवाइड होता है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि जो मेरी बैटरी का ईएमएफ है, ईएमएफ का मतलब क्या होता था? ईएमएफ का मतलब होता था चार्ज को पूरे सर्किट में घुमाना। तो जो ये मेरी बैटरी का ईएमएफ है ये दो जगह यूटिलाइज होगा। कौन सी दो जगह यूटिलाइज होगा? एक तो ये यूटिलाइज होगा potential drop across external resistance, और एक जगह ये यूटिलाइज होगा potential drop across internal resistance. क्या ये चीज क्लियर हुई?
Yes sir.
भाई सिर्फ एक का ही आंसर आ रहा है, क्या हुआ, नहीं क्लियर हो रहा है क्या?
Yes sir.
कोई ऐसा हो जिसको डाउट लग रहा हो तो पूछ लो यार। चलो Done.
No sir.
तो मैं यहां पे लिखूंगा EMF, EMF is equals to V plus V dash. अब बस हमारी इक्वेशन बनना चालू हो जाएगी। भाई EMF is equals to V क्या है? वी है potential drop across external resistance, और इस सर्किट से करंट निकल रहा होगा आई। तो मैं वी की वैल्यू लिखूंगा अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ कि वी होगा I current into external resistance plus V dash की वैल्यू, V dash होगा potential drop across internal resistance, तो आई और इंटू स्मॉल are. तो यहां से अब आप क्या कर सकते हो, आई को कॉमन ले सकते हो, तो आपके पास ब्रैकेट में बचेगा capital R plus small R. तो यहां से मेरे पास total current flowing in the circuit का फॉर्मूला आ जाएगा। Total current flowing in the circuit is potential of the battery that is EMF divided by total resistance capital R plus small r. भैया सब लोग चेक कर लो इक्वेशन वन बिल्कुल क्लियर हुई या नहीं।
Yes sir. Yes sir.
Yes. Yes.
Done. Similarly suppose मैं आपसे पूछता कि भैया डेल्टा we calculate करो, तो ये वाला कॉन्सेप्ट और डिस्चार्जिंग ऑफ अ बैटरी का कॉन्सेप्ट दोनों का डायग्राम सेम बन रहा है कि भैया मेरी बैटरी डिस्चार्ज हो रही है, तो इधर मैं डेल्टा वी की वैल्यू क्या लिखूं डिस्चार्जिंग ऑफ अ बैटरी के हिसाब से, EMF minus I into R.
Sir I R आएगा।
इसको नाम दे दो इक्वेशन टू। याद रखो अभी सारी इक्वेशंस के लिए ग्राफ प्लॉट करने हैं, इसलिए मैं यहां तक की इक्वेशन मैंने बता दी है, चेक कर लो, यहां तक अगर कोई डाउट नहीं है तो फिर आगे बढ़ेंगे।
Done sir.
Yes.
Done. आ जाते हैं थर्ड इक्वेशन पे। भैया मैं वी की वैल्यू लिख रहा हूं, वी, वी की वैल्यू थी I R. अगर वी की वैल्यू I R थी, अब मेरे को करंट का फॉर्मूला भी पता है, तो क्या मैं लिख सकता हूं V is equals to EMF into R divided by capital R plus small R. Equation three.
Yes sir.
Yes.
चेक कर लो, यहाँ तक कोई दिक्कत कोई समस्या तो बता दो, फिर आगे बढ़ जाऊँगा मैं।
No sir.
नहीं है, बस एक लास्ट इक्वेशन, लास्ट इक्वेशन भैया हमें पता चल गया था डेल्टा वी होगा, मतलब वी होगा ईएमएफ माइनस I R के बराबर। मेरे को इस आर की वैल्यू निकालनी है, स्मॉल are की वैल्यू। तो क्या मैं लिख सकता हूँ I R is equals to EMF minus V, तो आर हो जाएगा EMF minus V divided by I. कोई दिक्कत?
No sir.
अब क्या मैं आई को ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग we by are लिख सकता हूं?
Yes sir.
Sir.
अब आप बोलोगे सर आप बना रहे हो हमें पागल। कभी तो आप आई की वैल्यू लिखते हो EMF divided by R plus small R, कभी आप कह रहे हो वी की वैल्यू लिखूं मैं we by are. मेरे को बताओ दोनों में डिफरेंस क्या है। चलो भाई जल्दी सोच के बताओ। कभी मैं लिखता हूं I equals to, हाँ
सर इसमें battery का सर इसमें बैटरी का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो ज़ीरो है।
नहीं, कॉन्सेप्ट ये कहता है यार आप दोनों में से कोई भी फॉर्मूला यूज करो, कंप्लीटली आपकी मर्जी है, कंप्लीटली आपकी मर्जी है, लेकिन बस एक चीज का ध्यान देना है। क्या चीज का ध्यान देना है? इधर मैंने ऊपर लिखा हुआ है ईएमएफ, लेकिन इधर मैंने क्या लिखा हुआ है? इधर मैंने लिखा हुआ है वी। वी का मतलब किसका पोटेंशियल ड्रॉप था? वी का मतलब जो रेजिस्टेंस पे पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है उस चीज का। जैसे अब एक एग्जांपल देता हूं आपको समझ में आ जाएगा, मतलब ये क्वेश्चन नहीं है, सिंपली समझाने के लिए कह रहा हूं। देखो एक बार आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आप कब कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे। भैया मैंने कहा ये मेरे पास बैटरी है और ये मैंने एक रेजिस्टेंस से कनेक्ट कर दिया है। रेजिस्टेंस कितना है? सपोज रेजिस्टेंस ले लो 5 ओम्स। यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना है? सपोज यहाँ पे रेजिस्टेंस ले लो 1 ओम्स। बैटरी का वोल्टेज कितना ले रहा हूं? सपोज बैटरी का वोल्टेज ले लो 12 वोल्ट। अब आप मेरे को ये बताओ आपको कौन सा वोल्टेज दिया है मैंने क्वेश्चन में? क्या मैंने इसके अक्रॉस वोल्टेज दिया है या बैटरी का वोल्टेज दिया है?
बैटरी का।
बैटरी का। मैं आपसे कह रहा हूं टोटल करंट फाइंड करो। तो यार एक बात बताओ, टोटल करंट फाइंड करने के लिए आपके पास दो फॉर्मूले हैं, ये तो एक ये वाला और एक ये वाला। लेकिन इस वाले फॉर्मूले में दिक्कत क्या है, मेरे को वी की वैल्यू पता होनी चाहिए, लेकिन क्या इस क्वेश्चन में मेरे को वी की वैल्यू पता है? नहीं पता।
No sir.
अगर मेरे को वी की वैल्यू नहीं पता तो मैं, मैं ये वाला फॉर्मूला यूज नहीं कर पाऊँगा अब की बार। तो मेरे को अब कोई और ऑप्शन बचा ही नहीं, अब मेरे को कौन सा फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा? ऊपर वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। तो ऊपर वाले फॉर्मूले के हिसाब से बैटरी का वोल्टेज है 12, मेरे को बताओ टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा?
Six ohm.
Six ohm.
6 ohms. तो मेरे पास टोटल करंट कितना आया?
Two ampere.
Two ampere.
2 ampere. Sorry मैं क्या लिख रहा हूँ, 10, 2 एम्पेयर्स।
भाई चेक कर लो, यहाँ तक की बात क्लियर है?
Yes, sir.
Yes sir.
चलो डन। लेकिन अब मैं आपको कुछ दूसरी चीज कह रहा हूं भाई, मैं कह रहा हूं कि सपोज मेरे को पता है कि ये ऊपर वाले फाइव ओम्स पे कितना वोल्टेज रिड्यूस हुआ है। भैया मैंने लिखा यहाँ पे टेन वोल्ट, तो यहाँ पे कितना बचेगा इस इंटरनल वाले पे?
Two volt.
Two volt. तो अब मेरे को बताओ, अब आपको इसका वोल्टेज ड्रॉप भी पता है, तो अब आप चाहे तो करंट ऐसे भी निकाल सकते थे कि I equals to V, इसका V है दस और इसका रेजिस्टेंस कितना है पांच, तो देखो अभी भी आंसर कितना आएगा, टू एम्पेयर ही आएगा।
Five.
तो चाहे आप इस वाले फॉर्मूले से निकालो चाहे इस वाले फॉर्मूले से निकालो, मर्जी आपकी है। लेकिन यूजुअली होता क्या है, मेरे को ये वाला वोल्टेज कभी भी गिवन नहीं होता। यूजुअली मेरे को हमेशा कौन सा वोल्टेज गिवन होता है, बैटरी का। तो Usually आप हमेशा कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे, ऊपर वाला।
Battery.
क्या मैंने अपने कॉन्सेप्ट से, अपने एग्जाम्पल से क्लियर कर दिया कब कौन सा इक्वेशन यूज करनी है?
Yes, sir.
Yes sir.
चलो बढ़िया। तो बस इस चीज का ध्यान दे लेना और उस हिसाब से अपने क्वेश्चन में फॉर्मूला यूज करना, कंफ्यूज नहीं होना है। जो आपका मन करे आप वो वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो। तो भैया देखो हमारे पास कौन कौन सी इक्वेशन आ गई, हमारे पास इक्वेशन वन आ गई, इक्वेशन टू आ गई, इक्वेशन थ्री आ गई और ये फाइनली इक्वेशन फोर आ गई। सबसे पहले तो आप ये चारों इक्वेशन को चेक कर लो, अगर कोई डाउट नहीं है तो एक एक करके अब इनके ग्राफ्स प्लॉट करना समझते हैं।
Yes, sir.
Done, चलो ग्राफ पे आ जाओ भैया। इंपॉर्टेंट ग्राफ्स हैं सारे, ध्यान रखना, आपके बोर्ड एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट थे ये। फर्स्ट ग्राफ, फर्स्ट ग्राफ मैं ड्रॉ करना चाहता हूं ईएमएफ वर्सेस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। तो भैया मेरे को बताओ ईएमएफ एक्सटर्नल रेजिस्टेंस पे कैसे डिपेंड करता है, डायरेक्टली, इनवर्सली या किस तरीके से डिपेंड करता है?
Directly.
Sir direct.
तो एक चीज बताओ, मैंने आपको कल भी एक वो दिया था कि सपोज मेरे हाथ में एक बैटरी है, अगर मेरे हाथ में एक बैटरी है और इस बैटरी पे लिखा हुआ है 1.5 वोल्ट, ईएमएफ की बात कर रहा हूं, तो अगर मैं इसको किसी चीज से कनेक्ट करूं या नहीं करूं, क्या इसका ईएमएफ चेंज हो जाएगा या सेम रहेगा?
Sir
भैया इसका ईएमएफ, इसका ईएमएफ मतलब इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी वो तो सेम ही रहेगी ना, वो थोड़ी
no
Yes.
Change होगी। चेंज क्या होती है, आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो। याद रखो ओम्स Law के according V equals to I R होता है, तो मतलब मेरा पोटेंशियल ड्रॉप एक्सटर्नल रेजिस्टेंस पर डिपेंड करता है, लेकिन ईएमएफ इस बैटरी का ईएमएफ क्या एक्सटर्नल रेजिस्टेंस पर डिपेंड करता है?
V change.
नहीं, नहीं डिपेंड करता। तो याद रखना ये ग्राफ स्ट्रेट लाइन आएगी और ये एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है, तो आप ये यहाँ पर लिख लो, ईएमएफ is independent of, ये लिख लो, क्वेश्चन एग्जाम में डायरेक्टली आ जाता है, याद रखो EMF is independent of external resistance. क्या ये फर्स्ट पॉइंट बिल्कुल याद रहेगा?
Yes, sir.
चलो बढ़िया।
आ जाओ नेक्स्ट ग्राफ पे।
Yes sir.
चलो डन, नेक्स्ट ग्राफ पे आते हैं भैया। नेक्स्ट ग्राफ हमें ड्रॉ करना है बिटवीन पोटेंशियल वर्सेस रेजिस्टेंस। अब मेरे को ये तो पता ही है कि पोटेंशियल रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है भाई, पोटेंशियल तो रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है, लेकिन अब कैसे डिपेंड करता है अब वो चीज फाइंड करते हैं। तो इसके लिए आप इक्वेशन नंबर थ्री यूज करोगे। तो मेरे को बताओ इक्वेशन नंबर थ्री कौन सी है? इक्वेशन नंबर थ्री है V equals to EMF into R divided by capital R plus small r। मेरे को E पोटेंशियल वर्सेस आर का रिलेशन देखना है, लेकिन अब इसमें एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है कि भैया ऊपर भी रेजिस्टेंस आ रहा है, नीचे भी रेजिस्टेंस आ रहा है, तो किसी एक जगह से रेजिस्टेंस को काटो। तो बताओ कैसे काटूं भैया? क्या आप नीचे से आर कॉमन ले सकते हो? नीचे से आर कॉमन,
सर सीधा V is equal to I R वाला क्यों नहीं किया?
यार V equals to I R अगर वाला रिलेशन में यूज कर सकता था, बिल्कुल आप बोल रहे हो sir V equals to I R वाला रिलेशन यूज कर दो, लेकिन यहाँ पे मेरे को करंट के बारे में भी पता होना चाहिए। लेकिन क्या मेरे को यहाँ पे करंट के बारे में पता है?
नो सर।
इसलिए अब चीज क्लियर हो गई,
यस।
डन। तो अब यार इससे बेनिफिट क्या मिला मेरे को आर कॉमन लेने से? आर कॉमन लेने से बेनिफिट ये मिला कि आर और आर कट गया। अब लिमिट्स देखो, मेरे को बताओ कि जब मैं आर की वैल्यू जीरो ले रहा हूं, यहाँ पे आर की वैल्यू जीरो है, तो आर की वैल्यू जीरो जब मैंने रखी तो मेरे को बताओ वी की वैल्यू कितनी आ रही है। चलो रख के बताओ। यार मेरे को ऐसा लग रहा है आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा, आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा?
E
प्लीज इतना तो कन्वे करो।
sir E I.
बिल्कुल, तो जब मैं आर को जीरो रखूंगा तो ये हो जाएगा आर डिवाइडेड बाय जीरो, वो होता है इन्फिनिटी। वन प्लस इन्फिनिटी कितना होगा? इन्फिनिटी। तो वी की वैल्यू आएगी EMF divided by infinity. EMF divided by infinity कितना हो जाएगा भैया? जीरो हो जाएगा। नॉन मेडिकल स्टूडेंट हो, क्या ये चीज क्लियर है या नहीं?
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
तो भैया जब मेरा आर जीरो होगा तो वी भी क्या होगा? वी भी जीरो होगा। फर्स्ट कंडीशन। नेक्स्ट कंडीशन रखो अब। नेक्स्ट कंडीशन, नेक्स्ट कंडीशन में कह रहा हूं जब मेरा कैपिटल आर स्मॉल आर के बराबर होगा तो मेरे को बताओ अब वी की वैल्यू कितनी आएगी सेकंड कंडीशन के हिसाब से, जब स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर होगा। तो जब ये दोनों बराबर होंगे तो कट जाएंगे, बचेगा वन, वन प्लस वन कितना हो जाएगा? टू। तो मेरे पास आंसर आएगा E M F by two.
E by
तो मतलब मेरा ग्राफ अब चेंज होगा, इंक्रीज होगा, और इधर मेरे पास पोटेंशियल ड्रॉप की वैल्यू आएगी ई एम एफ बाई टू। क्या सेकंड कंडीशन भी क्लियर है? बिल्कुल
Yes sir.
डन। थर्ड कंडीशन, थर्ड कंडीशन आप मेरे को बताओ, जब मैं रेजिस्टेंस को इन्फानाइट कर दूं, रेजिस्टेंस को इंक्रीज करते करते इन्फानाइट कर दूं, तो पोटेंशियल की वैल्यू कितनी आ रही है, जरा कैलकुलेट करके बताओ।
Epsilon.
कितनी आ रही है काव्य?
Sir E
very good.
Sir.
तो जब आप रेजिस्टेंस की वैल्यू इन्फानाइट रखोगे तो वी की वैल्यू ई के बराबर आएगी। तो याद रखो जब भी हम रेजिस्टेंस इन्फानाइट करते हैं उस केस में हमारा जो रेजिस्टेंस है वो पूरा का पूरा पोटेंशियल ड्रॉप करा देता है, ई एम एफ ई। क्या ये ग्राफ बिल्कुल क्लियर हो गया या नहीं?
यस।
Yes sir.
अरे मेरे को ऐसा लग रहा है तुम आज बड़े उदास उदास से हो।
नो सर।
पक्की बात?
वो सर थोड़ी वैक्सीन लगी है ना आज।
ओके ओके, बढ़िया भैया, तुमने वैक्सीन के second dose first dose?
Second.
बढ़िया चलो।
सर बड़ी गंदी हालत है इस टाइम।
<laughs> प्रकुल गंदी हालत क्यों है यार? वैसे जब मैं हिमाचल आया था ना, मैं देख रहा था काफी जगह ना कैंप्स लगे हुए थे वैक्सीनेशन डोसेस के, तो बढ़िया यार चल रहा है काम।
अरे अरे सर स्कूल सर स्कूल में एक बजे लगी, एक से तीन बेड पे लेटा रहा मैं स्कूल। बड़ी बुरी हालत थी सर सच्ची।
भाई बाकी मैं कहूँगा हमेशा अपने पास पैरासीटामोल वगैरह रख लेना, रात को फीवर आने के पूरे पूरे चांसेस हैं अगर डोज आज ही लगाया तो।
अरे सर वो भी खाली थी।
चलो देखते हैं, चलो यार थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, फिर जैसा तुम्हें पता ही है बाद में गप्पे मार सकते हैं। हाँ तो मेरे को चेक करके बता दो भाई, पहले दो ग्राफ बिल्कुल क्लियर है या नहीं? अगर कुछ भी समझाना है तो मैं Repeat करता हूँ।
Yes sir.
Sir clear है।
क्लियर है ना? डन। तो इससे याद रखना ईएमएफ रेजिस्टेंस पे डिपेंड नहीं करता, पोटेंशियल रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है। जब रेजिस्टेंस जीरो होता है तो पोटेंशियल भी जीरो होता है। जब रेजिस्टेंस इंटरनल रेजिस्टेंस के बराबर होता है, ये एक एक कॉन्सेप्ट आपसे थ्योरेटिकल पूछेगा वो, मतलब स्टेटमेंट में देगा, तो इस तरीके से याद रखना। जब भी मेरा एक्सटर्नल रेजिस्टेंस इंटरनल रेजिस्टेंस के बराबर हो जाता है तो भैया पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा? तो आप कहोगे पोटेंशियल ड्रॉप ईएमएफ का हाफ हो जाएगा। और जब रेजिस्टेंस बिल्कुल इन्फानाइट हो जाएगा, मतलब बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा, तो उस केस में पोटेंशियल ड्रॉप पूरा ईएमएफ के बराबर हो जाएगा। तो ये हो गए हमारे पहले दो ग्राफ डिस्कस। अब करते हैं हमारा third graph discuss. Third graph किसके बीच में है? थर्ड ग्राफ है बिटवीन पोटेंशियल एंड करंट के बीच में, V versus I के बीच में। तो देखो अब इसके लिए कौन सी इक्वेशन यूज करेंगे? अब हम इसके लिए इक्वेशन यूज करेंगे अपनी लास्ट वाली इक्वेशन, सॉरी सेकंड वाली equation, V is equals to EMF minus IR। क्या ये लीनियर इक्वेशन है या क्वाड्रेटिक इक्वेशन है?
Linear.
Linear. मैंने V पे लिया है Y axis पे V, I को लिया है X axis पे। आपको स्ट्रेट लाइन इक्वेशन भी पता होगी, स्ट्रेट लाइन इक्वेशन होती है mx plus c। तो मेरे को बताओ, सबसे पहली बात तो ये चीज क्लियर है कि V और I के बीच में जो ग्राफ ड्रॉ होगा वो एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ ड्रॉ होगा, पहली चीज तो ये क्लियर है। अब मेरे को बताओ, जब मैं इस लाइन का स्लोप कैलकुलेट करूँगा तो स्लोप मेरे को किसकी वैल्यू देगा?
आर की।
वेरी गुड, स्लोप आपको माइनस are की वैल्यू देगा। कैसे पता चला? अगर मैंने करंट को एक्स पे लिया है तो डेफिनेटली are क्या होगा? आर एम होगा, स्लोप होगा। तो मतलब मैं स्लोप कैलकुलेट करूँगा तो मेरे को किसकी वैल्यू मिलेगी? मेरे को वैल्यू मिलेगी माइनस are की।
सॉरी <coughs> मैंने एक चीज गलत कर दी, स्लोप की वैल्यू माइनस आर आ रही है तो इसलिए जो ये ग्राफ बनेगा वो कैसा बनेगा, वो graph decreasing graph straight line बनेगा। समझ में आया कैसे पता चला मेरे को ये?
यस
क्योंकि स्लोप की वैल्यू माइनस आर आ रही है इसलिए। अब सिमिलरली मेरे को बताओ सी, सी का मतलब इंटरसेप्ट होता है, तो इंटरसेप्ट किसकी वैल्यू देगा? ईएमएफ की। तो अगर मैं यहाँ पे इसका इंटरसेप्ट कैलकुलेट करूं तो मेरे को किसकी वैल्यू मिल जाएगी? ईएमएफ की।
EMF.
तो यार इसी ग्राफ की हेल्प से हम यूजली किसी भी बैटरी का ईएमएफ और इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं इसी ग्राफ की हेल्प से, कि मैं पोटेंशियल वर्सेस करंट का ग्राफ प्लॉट करता हूं, मेरे को एक स्ट्रेट लाइन मिलती है, मैं स्ट्रेट लाइन का स्लोप कैलकुलेट कर लेता हूं तो मेरे को उस बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस मिल जाता है और सिमिलरली उस बैटरी का ईएमएफ मिल जाता है। क्या समझ में आ गई ये वाली बात है?
यस सर sir
Yes sir.
Done.
इसमें
हाँ बोलो, कोई कुछ पूछ रहा था?
सर इसमें क्यों नहीं किया ओम्स लॉ वाली इक्वेशन यूज की रेजिस्टेंस नहीं थी तो?
V equals to I R वाले में बिल्कुल यूज कर सकते हो, लेकिन एक बार बताओ अगर मैं V equals to I R वाली इक्वेशन यूज करूंगा तो मेरे को फिर किसका रिलेशन मिलेगा?
यस
कैपिटल आर का मिलेगा।
रेजिस्टेंस
लेकिन इधर मेरे को कैपिटल आर का रिलेशन नहीं चाहिए, मैं क्या फाइंड करना चाहता हूँ? इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड करना चाहता हूँ। बाकी आप चाहो तो उसके बीच में भी प्लॉट कर लो, और वो तो आपने टेंथ में पढ़ा हुआ ही है कि अगर मैं वी और आई के बीच में ग्राफ प्लॉट करता हूं तो स्ट्रेट लाइन मिलता है, और अब की बार स्ट्रेट लाइन का स्लोप निकालता हूं तो मेरे को किसकी वैल्यू मिलती है? एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। तो अगर एरिया आप एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना चाहते हो तो ये वाला ग्राफ बनेगा, लेकिन अगर आप इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना चाहते हो तो ये वाला ग्राफ बनेगा।
यस
लांदी थी टीवी बोले हूँ लाने।
निकिता,
कल मैं मंगाई।
ओहो ओहो ओहो, सारी लड़ाइयां हमारे कैम माइक पे ही कर ली तुमने तो। चलो यहाँ तक की चीजें क्लियर।
Sorry.
अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन एकदम से मेरे को लगा क्या हो गया भैया। हाँ तो भाई चेक कर लो, ये सारी चीजें क्लियर हैं तो मैं आगे बढ़ जाता हूँ बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, नोडल एनालिसिस पे। डन डन डन, चलो डन।
Yes sir.
तो भैया आ जाओ अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, नोडल एनालिसिस पे, जो बहुत ही सिंपल टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, नोडल एनालिसिस। सबसे पहले तो मेरे को ये बताओ नोडल का मतलब क्या होता है? नोड्स।
सर इस चैप्टर का ये
हाँ भैया दोनों चैप्टर में आता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी आता है, कैपेसिटर्स में, करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी आता है।
ये सुना ही पहली बार।
तो आपने पढ़ लिया क्या नोडल एनालिसिस कैपेसिटर्स में?
No sir.
सर मैं सर वैसे ही पहली बार सुना ही सर।
सर सेम पोटेंशियल वाले पॉइंटों को साथ में रखते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, तो चलो इसको फटाफट डिस्कस कर लेते हैं, अगर आपको आता है तो क्वेश्चन डायरेक्टली हो जाएगा।
सर और भी कुछ नाम होगा इसका। बहुत
चलो तो मेरे को बताओ नोड्स का मतलब क्या होता है? पता ही है तो पढ़ रखा है तो। भैया नोड्स का मतलब होता है जंक्शन पॉइंट। तो मतलब मेरे को इसमें जंक्शन पॉइंट, जैसे अभी आपने कहा था सेम पोटेंशियल वाले पॉइंट्स पकड़ने हैं, तो एक बहुत ही सिंपल एग्जांपल से डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। आप मेरे को बताना कैसे कैलकुलेट करोगे, आपने ये ऑलरेडी टॉपिक पढ़ लिया है तो।
क्या कह रहे हो सर? बस पढ़ा है, बस ये मत पूछो कि कैसे कैलकुलेट करना है, वो सब नहीं पढ़ते हम, है ना? आजकल तुम्हारी क्लास में इतना सन्नाटा कैसे छाने लग गया? किसको क्या दुख आ गया जिंदगी में? चलो भाई let's discuss this point. Question क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि भैया मेरे को बताओ हर एक ब्रांच में, हर एक ब्रांच में कितना करंट फ्लो कर रहा है, तो मेरे को बताओ इसको कैसे कैलकुलेट करोगे? कोई भी एक बताना शुरू कर दो।
सर रिपीट करना।
रिपीट, क्वेश्चन कह रहा है मेरे को बताओ हर एक ब्रांच में, हर एक ब्रांच का मतलब है हर एक वायर में कितना करंट फ्लो कर रहा है, मैं ये कैलकुलेट करना चाहता हूं। यहां लिख देता हूं question, find the current flowing in each branch. तो मेरे को बताओ कैसे कैलकुलेट करोगे? चलो कोई बात नहीं,
Sir V by R.
लेकिन वी कौन सा लूं मैं? इधर तो दो बैटरीज हैं, वी कौन सा लेना चाहिए?
सर जो सेम होगा।
इधर तो कोई भी सेम नहीं है, एक ट्वेंटी है एक टेन है। चलो देखो भैया, अगर नहीं भी याद है तो मैं फिर से पढ़ा देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। इधर समझो कॉन्सेप्ट को। यार अगर मैं कह रहा हूं आपको कि एक बैटरी है मेरे पास, ये बैटरी का जो पॉइंट है पॉइंट ए, ये पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है और ये वाला point point B negative terminal से कनेक्टेड है। मैंने कहा सपोज बैटरी का जो डिफरेंस है, मैंने कहा कि ये 40 वोल्ट गिवन है। अब ये 40 वोल्ट है क्या, मेरे को ये चीज समझाओ पहले तो। भाई 40 वोल्ट है क्या?
Potential difference.
Very good, ये पोटेंशियल डिफरेंस है बैटरी का। पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब है कि भैया एक पॉइंट हाई पोटेंशियल पे है, एक पॉइंट लो पोटेंशियल पे है, तो जब मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो मेरे पास आंसर 40 आना चाहिए, डिफरेंस 40 आना चाहिए। ये चीज याद रखो। मतलब हाई पोटेंशियल कुछ भी हो सकता है, लो पोटेंशियल कुछ भी हो सकता है, लेकिन अल्टीमेटली दोनों को सब्ट्रैक्ट करके क्या मिलना चाहिए मेरे को? 40 मिलना चाहिए। तो क्या अगर मैं इधर वैल्यू 80 रख दूं तो मेरे को बताओ पॉइंट बी पे कितनी वैल्यू होनी चाहिए जिससे डिफरेंस 40 का आ जाए?
फोर्टी।
इधर 120 रख सकता हूं क्या मैं? जल्दी बता दो हाँ या ना। क्या इधर मैं 120 रख सकता हूं?
Yes sir.
Yes sir. Yes sir.
नहीं, हम इधर 120 नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि यार हमारा point A high पे है, तो ये वाली वैल्यू हमेशा ज्यादा होनी चाहिए लो वाले पॉइंट से।
Sir four
तो 120 मैं नहीं रख सकता क्योंकि 120 तो 80 से बड़ा हो जाएगा। तो अगर मैं इधर 80 रख रहा हूं तो मेरे को 80 से कम वाली वैल्यू रखनी है इधर, और इस तरीके से रखनी है कि ये वैल्यू कितनी बन जाए, डिफरेंस 40 बन जाए। तो यहाँ पे 40 कर दूंगा।
सिमिलरली उल्टा कर दो, मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा, मैं ऐसा करता हूं, मैं इधर 50 रख देता हूं, तो मेरे को बताओ पॉइंट बी पे कितनी वैल्यू रखूं?
Ten.
Sir ten.
10। अब यार ऐसे होता क्या है ना, जनरली आप चाहे तो जो मर्जी वैल्यू लो, कंप्लीटली आपकी मर्जी है, जो मर्जी वैल्यू लो, लेकिन जनरली हम क्या करते हैं, हम थोड़ा सा ना सिंपल बनाने की कोशिश करते हैं। तो सिंपल बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, जिस साइड भी पॉजिटिव टर्मिनल आ रहा है ना, मैं उस साइड 40 लिख देता हूँ। तो मेरे को बताओ पॉइंट बी पे मेरे को कितना लिखूं जिससे डिफरेंस 40 का बना रहे? 0।
Zero.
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 क्या ये वाला मेरा लॉजिक समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
तो भाई याद रखना, हम कोशिश हमेशा यही करते हैं कि हम एक वैल्यू को ले लें 40, एक वैल्यू को ले लें 0, बाकी नहीं तो आपकी मर्जी है, आंसर कभी भी गलत नहीं आएगा। आपका जो मन करे आप वो वैल्यू लेना, जो आपका मन करे। तो यही चीज अब यहाँ पे लगाएंगे। चलो देखो कैसे लगाएंगे भैया। ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट मेरा बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है और ये वाला पॉइंट मेरा बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है। तो मेरे को बताओ पॉइंट ए पे कितनी वैल्यू लिखूं मैं?
Twenty.
Twenty.
20। तो पॉइंट बी पे कितनी वैल्यू हो जाएगी?
Zero.
Zero.
0। बहुत बढ़िया। बीच में रेजिस्टेंस आ रहा है, हम नहीं कर सकते सॉल्व। सिमिलरली यहां पे भी कुछ ना कुछ वैल्यू लिख दो। यहां पे मैं लिख रहा हूं 0, तो बताओ यहां पे कितनी वैल्यू लिखूं मैं?
Ten volt.
10 वोल्ट। आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। अब करंट की फ्लो करने की डायरेक्शन क्या होती है, हाई टू लो या low to high?
Sir high to low.
High to low. तो भैया इधर 20 है, इधर 0 है, मतलब करंट इधर फ्लो करेगा 20 से लेके 0 तक। सिमिलरली इधर 10 है, इधर 0 है, तो इधर करंट कैसे फ्लो करेगा? लेफ्ट हैंड साइड फ्लो करेगा 10 से लेके 0 तक। क्या मैंने ये बात भी क्लियर कर दी सबको?
Yes sir.
Yes, sir.
Yes sir.
बस किस्सा खत्म, क्वेश्चन सॉल्व। क्वेश्चन भैया ओम्स लॉ से सॉल्व करेंगे। ओम्स लॉ के according V equals to I R होता है। मेरे को करंट निकालना है तो करंट होगा V by R. तो अब मेरे को बताओ ऊपर वाली ब्रांच में एक है 20 और एक है मेरे पास 0, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आ गया?
Twenty.
20।
Sir, 20.
Ten.
बीच में एक रेजिस्टेंस फंस रहा था, इस रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है?
Five.
5।
5.
तो यहां पे मेरे पास करंट आ जाएगा 4 एम्पियर। 4 एम्पियर, बिल्कुल इसी को बोलते हैं नोडल एनालिसिस।
Sir इसको बोलते हैं नोडल एनालिसिस? अच्छा।
सिमिलरली नीचे वाली ब्रांच में सॉल्व करके बताओ, नीचे वाली ब्रांच में कितना करंट फ्लो कर रहा होगा? चलो
Sir five.
वेरी गुड। ऊपर वाली ब्रांच में 4 एम्पेयर, तो नीचे वाली ब्रांच को जब मैं सॉल्व करूंगा तो फिर से लिखूंगा I इक्वल्स टू, कितना डिफरेंस आ रहा है? 10 का। रेजिस्टेंस बीच में कौन सा फंस रहा था? 2 वाला, तो ये आ जाएगा मेरे पास 5 एम्पेयर। चेक कर लो भैया, मैंने सारी ब्रांचेस में करंट फाइंड कर लिया। क्या ये क्वेश्चन समझ में आया?
Yes sir.
Yes, sir.
Sir.
डन। तो अगर मैं ऐसा ही एक और क्वेश्चन दे दूं तो क्या सॉल्व कर दोगे?
Yes sir.
Yes sir.
डन। तो इसको नोट डाउन, हाँ बोलो, किसी को डाउट है अजय बोलो।
Sir. No sir.
डन। तो इसको नोट डाउन कर लो आराम से, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देता हूँ, थोड़ा सा चेंज करूंगा, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आराम से सॉल्व हो जाएगा।
टोटल तीन क्वेश्चन करेंगे इस पे,
करवाओ सर।
कराएँ? चलो भैया आ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन भाई। अभी फिलहाल समझाने के लिए थोड़ा सा इजी इजी क्वेश्चन ले रहा हूँ, फिर जो एक एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ना एडवांस में, वो वाला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। चलो सब कुछ पिछले वाला क्वेश्चन जैसा ही सेम है। क्या सेम है कि भैया यहाँ पे मेरे पास 20 वोल्ट की बैटरी कनेक्टेड है, यहाँ पे 10 वोल्ट की बैटरी कनेक्टेड है, यहाँ पे मेरे पास रेजिस्टेंस है 5 ओम्स का, यहाँ पे रेजिस्टेंस कनेक्टेड है 10, ये 2 ओम्स का, लेकिन अब की बार मैंने यहाँ पे भी बैटरी कनेक्ट कर दी 10 वोल्ट की। इस पॉइंट को ले लो ए बी सी डी। चलो हर एक ब्रांच में बताओ कितना कितना करंट फ्लो कर रहा होगा। Try to solve it please. हर एक ब्रांच में कितना कितना करंट फ्लो कर रहा होगा। फिर इसके बाद एक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड और उसके बाद एक लास्ट।
सर सर टू ओम वाली ब्रांच में से कोई भी करंट नहीं करेगा फ्लो।
हाँ बोलो। टू ओम्स वाले में से कुछ भी करंट फ्लो नहीं कर रहा। चलो चेक करेंगे, मुझे आंसर नहीं पता, चेक करेंगे।
यस सर। सर ए और डी वाली में नहीं होगा।
चलो देखते हैं।
और उप, उप, और ऊपर वाली में से सिक्स एम्पियर फ्लो करेगा। बी सी में।
चलो तो आप सबके आंसर्स कैलकुलेट हो गए हैं, तो एक एक करके डिस्कस करना शुरू कर देते हैं। चलो तो इसमें कौन बताएगा मेरे को बताओ, पॉइंट ओ पे, पॉइंट ए पे पोटेंशियल कितना ले लूं?
टेन।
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 पॉइंट ए पे टेन ले रहे हो, चलो पॉइंट ए पे टेन ले लिया, तो फिर पॉइंट बी पे कितना लेना पड़ेगा?
थर्टी।
वेरी गुड भैया, मेरे को जो पॉइंट बी पे लेना है वो ए से ज्यादा पोटेंशियल लेना है, क्योंकि वो हाई वाली साइड है, और इस तरीके से लेना है कि डिफरेंस ट्वेंटी का बना रहा है।
Yes sir.
बिल्कुल सही। सी पे कितना लेना पड़ेगा?
ज़ीरो।
सी पे जीरो लेना पड़ेगा। तो भैया यहाँ पे तीस है, यहाँ पे जीरो है, तो एक बात तो क्लियर हो गई कि करंट इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। चलो बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगर ऊपर जीरो लिया है तो डी पे कितना लेना पड़ेगा?
टेन।
टेन लेना पड़ेगा। चलो आपने यहाँ तक की चीजें बिल्कुल सही कैलकुलेट कर दी। तो पहले मैं ऊपर वाली ब्रांच में कैलकुलेट कर लेता हूं। ऊपर वाली ब्रांच में करंट आ जाएगा भैया thirty minus zero divided by five, तो ये आपने बिल्कुल सही निकाला सिक्स एम्पेयर, बिल्कुल सही, six ampere. Done done done.
और जैसा आप लोगों ने कहा नीचे वाली ब्रांच में कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, बिल्कुल सही, नीचे वाली ब्रांच में कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, क्योंकि इधर भी टेन है इधर भी टेन है, तो कोई पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन नहीं हो रहा है, कोई पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन नहीं हो रहा है, तो कितना आ जाएगा आंसर? जीरो आ जाएगा।
ज़ीरो।
बिल्कुल सही।
सर इसमें हम इसमें हम करंट के डायरेक्शन अपने वैसे कन्वीनियंस के लिए शो करते हैं या फिर क्वेश्चन में भी मतलब होता है इसका?
नहीं, क्वेश्चन नहीं पूछता मैं, तो अपनी कन्वीनियंस की वजह से बस तुम्हें नॉलेज के लिए शो करा रहा हूँ कि भैया ये इधर जा रहा है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रहा हूँ ना एरी, उसमें आपको क्वेश्चन ने डायरेक्शन भी पूछी है, उसमें क्वेश्चन ने डायरेक्शन भी पूछी है, तो उसमें तो मार्क करनी पड़ेगी।
यस।
चलो सबका ये बहुत जल्दी सॉल्व हो गया यार, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन दे दूं फटाफट।
Yes sir.
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में शायद से थोड़ा टाइम लग सकता है आपको, लेकिन कोशिश करना जितनी जल्दी सॉल्व हो सके, बिकॉज नोडल एनालिसिस का बेनिफिट ही यही है कि हमारा क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व होता है, इसलिए तो इसको यूज कर रहे हैं।
Yes.
नहीं तो फिर तो हमारे पास दूसरा मेथड होता है किरचॉफ रूल यूज करने का, फिर तो हम किरचॉफ रूल यूज करने बैठ जाते। चलो भाई, तो अब मैं डायग्राम ड्रॉ कर देता हूँ, देखेंगे मेरी स्क्रीन हैंग हो जाती है बीच बीच में। चलो इधर भैया वोल्टेज गिवन है 10 वोल्ट, ऊपर पॉजिटिव टर्मिनल नीचे नेगेटिव टर्मिनल, इधर ऊपर नेगेटिव टर्मिनल इधर पॉजिटिव टर्मिनल, वोल्टेज गिवन है 30 वोल्ट और मेरे को इसका इंटरनल रेजिस्टेंस गिवन है, इंटरनल रेजिस्टेंस है 1 ओम्स। सिमिलरली यहाँ पे बैटरी गिवन है 40 वोल्ट की और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस मेरे को गिवन है 2 ओम्स, और लास्ट में बैटरी गिवन है 50 वोल्ट की और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस भी गिवन है 2 ओम्स। नाम दे देते हैं फटाफट ब्रांच को A B C D E F G. चलो सॉल्व करना चालू करो, फिर से वही करना है, करंट फाइंड करना है इन ईच ब्रांच और डायरेक्शन के साथ बताना है कि बी से जी तक जा रहा है या जी से बी तक जा रहा है, सी से एफ तक जा रहा है या एफ से सी तक जा रहा है, इस तरीके से। चलो ट्राई टू सॉल्व इट, देखते हैं कौन कौन सही से सॉल्व कर लेता है। अब सॉल्व करो, मैं फटाफट पानी पी लेता हूं।
भाई जैसे ही आंसर्स आते चले जाएं बताते चले जाना। अमित कर रहे हो solve? Lovepreet?
Yes sir.
Okay, Kaushik तुम?
Yes sir.
चलो बढ़िया। और प्रकुल तुम तो अभी लेटे पड़े होगे फिर।
नहीं सर, हिम्मत करके बैठा हूँ।
नहीं, बैठे तो सब घर पे ही हैं।
नहीं नहीं, हिम्मत करके रजाई में बैठा हूँ और लिख रहा हूँ।
अच्छा ओके, मेरे को लगा लेटे लेटे क्लास चल रही है आज तो।
और लेट के कभी क्लास नहीं रखता।
चलो तो भाई अब डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। मेरे को बताओ सबसे पहले कौन सी ब्रांच से स्टार्ट कर सकते हैं हम?
A H L
very good, याद रखना हमेशा उसी ब्रांच से स्टार्ट करना जिस ब्रांच में कोई रेजिस्टेंस ना हो। तो हम सबसे पहले ए और एच वाली से ही स्टार्ट करेंगे। तो पॉइंट ए पे कितना वोल्टेज लिख दूं?
Ten.
ten
10। तो यहाँ पे हो जाएगा भैया 0 वोल्ट, यहाँ पे 0 तो यहाँ
Sir ten.
Zero.
पे भी 0 होगा, यहाँ पे भी 0 होगा, यहाँ पे भी 0 होगा। क्या सबको पता चल गया क्यों क्यों होगा 0 यहाँ पे? नहीं पता भैया। ये पॉइंट एच और जी परफेक्टली कंडक्टिंग वायर से ज्वाइंड है, और मैंने आपको कल की क्लास में बताया था कि अगर दो पॉइंट्स परफेक्टली कंडक्टिंग वायर से ज्वाइन होते हैं तो वो इक्वी पोटेंशियल पॉइंट्स होते हैं, उन हर पॉइंट्स में पोटेंशियल सेम होगा। तो एच और जी परफेक्टली कंडक्टिंग वायर से ज्वाइन है, तो इधर जीरो तो इधर भी जीरो, इधर भी जीरो, इधर भी जीरो। सिमिलरली पॉइंट बी पे पोटेंशियल कितना लिखना पड़ेगा अब?
Thirty.
Thirty.
थर्टी नहीं, टेन लिखना पड़ेगा, क्योंकि पॉइंट ए पे टेन है, बी पे टेन, सी पे भी कितना टेन, डी पे भी कितना टेन।
Ten. Ten.
Ten.
बढ़िया। अब एक चीज का ध्यान दो, क्वेश्चन पे अब आ जाओ वापस से सही से। भैया इधर मेरे पास वैल्यू जीरो है, तो मेरे को बताओ रेजिस्टेंस से पहले, क्योंकि रेजिस्टेंस तो पोटेंशियल को ड्रॉप कराएगा, रेजिस्टेंस से पहले जो ये पॉइंट मार्क कर रहा हूं इस पे कितना वोल्टेज लिखूं जिससे वैल्यू जीरो से भी कम हो और डिफरेंस थर्टी का मेंटेन हो।
Minus thirty.
माइनस थर्टी। क्या सबको ये चीज समझ में आ गई?
Yes sir.
रेजिस्टेंस को थोड़ा ऊपर ड्रॉ कर देता हूं ताकि डायग्राम थोड़ा सा आपको देखने में सुंदर सा लगे।
Yes, sir.
ये हो गया। ये रेजिस्टेंस कितना था? वन ओम था। ओके चलो यहां तक की बात हो गई। अब आ जाते हैं इस पे। यार यहाँ पे दस है तो यहाँ पे भी दस ही होगा, लेकिन अब यहाँ पे कितना पोटेंशियल लिखूं जिससे डिफरेंस फोर्टी का रहे और वो वैल्यू दस से कम रहे।
Minus forty.
Minus thirty.
माइनस फोर्टी कर दोगे तो पचास का डिफरेंस हो जाएगा, माइनस थर्टी करना पड़ेगा, क्योंकि दस और माइनस थर्टी के बीच में चालीस का डिफरेंस हो जाता है।
Minus
क्या ये बात क्लियर हो गई?
Yes.
Yes sir. Yes, sir.
Similarly last branch पे आ जाओ, इधर दस है तो इधर कितना पोटेंशियल लिखूं जिससे डिफरेंस पचास का रहे और वैल्यू दस से कम हो।
माइनस चालीस।
Minus
Forty minus forty.
माइनस चालीस, फोर्टी।
वेरी गुड, माइनस चालीस, बिल्कुल बढ़िया। क्या सबको डायग्राम समझ में आ गया या डायग्राम थोड़ा कंजेस्टेड हो गया है?
आ रहे सर।
Sir लग गई।
क्लियर है, डन। अब आ जाओ रेजिस्टेंस पे। करंट रेजिस्टेंस से फ्लो कर रहा है, ऊपर दस से नीचे माइनस तीस है, तो करंट नीचे फ्लो कर रहा होगा या ऊपर फ्लो कर रहा होगा?
नीचे।
नीचे, क्योंकि ऊपर दस है नीचे माइनस तीस है, तो करंट भैया नीचे फ्लो कर रहा होगा। तो पहले इस करंट को नाम दे देता हूं करंट आईबीजी। तो करंट आईबीजी की वैल्यू कितनी होगी? दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ रहा है? दस और माइनस तीस के बीच में माइनस कितने का डिफरेंस है? चालीस का। रेजिस्टेंस कितना है? वन। तो मेरे पास कितना आंसर आया? फोर्टी एम्पियर। मेरे को ऐसा लगा नहीं समझ में आया, आ गया।
आगे सर।
सिमिलरली, और इसकी डायरेक्शन क्या हो गई? इसकी डायरेक्शन हो गई downwards from B to G.
down
Similarly मेरे को अब इस सी और एफ वाली ब्रांच में बताओ, सी और एफ वाली में ऊपर माइनस तीस है नीचे जीरो है, तो करंट ऊपर फ्लो करेगा या नीचे फ्लो करेगा?
ऊपर।
सर ऊपर।
ऊपर, क्योंकि जीरो वैल्यू बड़ी हो गई माइनस तीस से। तो इधर मैं लिखूंगा current F C, F C का मतलब एफ से सी तक जा रहा है, इक्वल्स टू जीरो और तीस के बीच में कितना डिफरेंस आ गया? तीस का।
तीस।
तीस।
रेजिस्टेंस कितना है बीच में? दो का। तो हमारे पास करंट आ गया पंद्रह एम्पियर। ऐसे अब लास्ट वाली में कैलकुलेट करके अपने आप बता दो। चलो।
बस एक लास्ट ब्रांच का बचा है डीई का, उसका अपने आप बता दो।
Sir twenty ampere
तो ऊपर को और थोड़ा
ट्वेंटी और किधर आएगा? ऊपर की तरफ, बिल्कुल। तो इसको लिख देता हूं E D twenty divided by two, और ये हो गया हमारे पास, सॉरी ट्वेंटी forty, उल्टा, हाँ उल्टा कर दिया मैंने, सॉरी सॉरी सॉरी, तुमने आंसर ट्वेंटी बताया तो मैंने वही लिख दिया।
ऊपर की तरफ। तो forty by
फोर्टी डिवाइडेड बाय टू, तो आंसर आ गया हमारे पास twenty ampere, that is in upwards direction. भैया डन डना डन है बातें,
Yes.
Yes sir.
चलो बढ़िया। तो अब मैं एक एडवांस वाला क्वेश्चन डिस्कस कर लूं, अगर आपको ये पहले तीन क्वेश्चन क्लियर हो गए हैं तो
Yes.
Yes sir.
चलो डन। तो let's do the भैया एडवांस वाला क्वेश्चन। डायग्राम बनाने में मेरे को थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो बस थोड़ा सा पेशेंस रखें, मैं डायग्राम बना लेता हूं। ये है हमारे पास पॉइंट ए, इधर एक रेजिस्टेंस टू ओम्स का, इधर एक बैटरी पॉजिटिव नेगेटिव पाँच वोल्ट की, और यहाँ पे पोटेंशियल है पचास वोल्ट का। फिर यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है वन ओम्स का, यहाँ पे पोटेंशियल मेंटेन हुआ है माइनस थर्टी वोल्ट। यहाँ पे बैटरी है भैया पंद्रह वोल्ट की, रेजिस्टेंस टू ओम्स, और यहाँ पे वोल्टेज है बीस वोल्ट। लास्ट, चलो भैया बस ये क्वेश्चन हमें गिवन है। क्वेश्चन बताता हूँ, क्वेश्चन ने क्या बोला है, find the potential, find the potential at the point A, at junction point A. इतना हैंग क्यों कर रहा है, at point junction A. Question समझ में आ गया? हाँ या ना तो बोलो निकम्मो।
Yes sir.
चलो डन। चलो अब ऐसा करते हैं, साथ साथ मिलके सॉल्व करते हैं। पॉइंट ए पे फाइंड करना है पोटेंशियल। चलो इधर देखो, मेरे को
Sir
sir diagram
बताओ
A to minus thirty battery नहीं लगेगी?
बनाना दो।
क्या चीज, दोबारा बोलो।
सर नीचे की तरफ बैटरी नहीं लगेगी?
मतलब ये माइनस थर्टी पे, अच्छा नीचे वाली Branch में, नीचे वाली ब्रांच में कोई बैटरी नहीं दे रखी उन्होंने, कोई Battery नहीं दे रखी।
Yes sir. Okay.
यही क्वेश्चन है एग्जैक्टली, आप चेक कर सकते हो, प्रीवियस ईयर जेईई का है ये, मतलब जो पहले कुछ आया हुआ है। चलो तो मैं डिस्कस करना स्टार्ट करता हूं। एक तो आपको पिछले क्वेश्चन से एक चीज समझ में आ जानी चाहिए कि भैया जब बीच में रेजिस्टेंस आ जाता है ना, तो हम पोटेंशियल डायरेक्टली मार्क नहीं कर सकते। जैसे इधर मैंने जीरो मार्क कर दिया, इधर टेन मार्क कर दिया, कैसे मार्क कर दिया? क्योंकि बीच में कोई रेजिस्टेंस नहीं था, इस वजह से। तो वही चीज कॉन्सेप्ट थोड़ा यहाँ पे ध्यान देना। यहाँ पे अगर बीस है, ऊपर बीस है, तो क्या मैं नीचे पोटेंशियल लिख सकता हूं?
नो सर resistance
नहीं लिख सकता क्योंकि बीच में रेजिस्टेंस आ गया। गुड। सिमिलरली यहाँ पे 10 है तो मैं यहाँ पे कोई पोटेंशियल लिख सकता हूँ? नहीं, बीच में रेजिस्टेंस फंस गया।
no sir
तो यही चीज हो रही है। अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन को सिंपल बनाते हैं। मैं अज्यूम कर लेता हूं कि पॉइंट ए पे मेरा पोटेंशियल कुछ ना कुछ एक्स है, मैंने ऐसे ही अज्यूम कर लिया। अब मेरे को बताओ यहाँ पे 50 है लेकिन बीच में बैटरी है, रेजिस्टेंस नहीं है, तो मैं यहाँ पे पोटेंशियल लिख सकता हूँ। मेरे को बताओ यहाँ पे कितना पोटेंशियल लिखूं जिससे मेरे पास डिफरेंस 5 का रहे और 50 से ज्यादा वैल्यू रहे।
ਪਚਵੰਜਾ
बिल्कुल 55, डन। यहाँ वाली ब्रांच का तो सॉर्टेड हो गया, 55 और एक्स हो गया, यहाँ पे दिक्कत नहीं है। यहाँ पे पोटेंशियल एक्स है तो अब मैं यहाँ पे पोटेंशियल लिख सकता हूं। बताओ यहाँ पे पोटेंशियल कितना लिखूं जिससे 15 का डिफरेंस रहे और एक्स से छोटा हो।
X minus fifteen
Very good, x minus fifteen. भैया सबको क्लियर हो गई हैं बातें?
Yes sir.
बढ़िया। सिमिलरली यहां पे आ जाओ, यहां पे पोटेंशियल एक्स है तो मेरे को बताओ यहां पे कितना पोटेंशियल लिखूं जिससे 20 का डिफरेंस हो और एक्स से छोटा,
Twenty minus x.
X minus one.
X minus twenty, क्योंकि एक्स पॉजिटिव साइड आ रहा है तो एक्स वाला बड़ा होना चाहिए। अब देखो अगर आप एक चीज नोटिस करो, मेरे को सारी ब्रांचेस में हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल डिफरेंस मिल चुका है। अब बस हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर देंगे। भैया क्या आप यहाँ पे करंट कैलकुलेट कर सकते हो? यहाँ पे डिफरेंस 10 का है, यहाँ पे एक्स माइनस ट्वेंटी का है और बीच में रेजिस्टेंस 1 है।
Yes sir.
yes
डन। अब क्या कर दो, सारी इक्वेशन लिख दो। और एक चीज हमेशा याद रखना, किरचॉफ का एक रूल है। क्या रूल है? Current at the junction point, हमेशा करंट जंक्शन पॉइंट पे कितना होता है? Current at the junction point is always equals to zero. Zero क्यों होता है? बिकॉज जितना करंट एंटर करेगा उतना ही करंट क्या करेगा, एग्जिट आउट करेगा। क्या ये वाली बात क्लियर हो गई?
Yes sir.
चलो डन। अब देखो मैं इक्वेशन लिखना सिखा रहा हूं। पहले मैं इसकी इक्वेशन लिख रहा हूं, इस वाली ब्रांच की, तो ध्यान देना, इस वाली ब्रांच की इक्वेशन लिख रहा हूं। भैया क्या मैं लिखूंगा x minus twenty, x minus twenty और यहाँ पे 10 का डिफरेंस है तो माइनस टेन, बीच में रेजिस्टेंस कितना फंस रहा है?
one
1, प्लस प्लस इस वाली ब्रांच का लिख के बताओ, इस वाली ब्रांच का कितना लिखूं?
One O.
चलो इस वाली ब्रांच का लिख के बताओ। यहां पे x है, यहां पे 55 है, बीच में रेजिस्टेंस 2 है, क्या लिखूं मैं यहां पे?
ਪਚਵੰਜਾ ਬਟਾ ਦੋ।
X माइनस कितना लिखूं?
Fifty five.
55 डिवाइडेड बाय 2।
Two.
बढ़िया। सिमिलरली नीचे वाली ब्रांच का बताओ, नीचे वाली ब्रांच का क्या लिखूं?
X plus thirty divide by one.
बहुत ही बढ़िया, बस एक ब्रांच बची है ऊपर वाली, तो इन दोनों के बीच में बताओ क्या लिखूं?
X minus twenty divide by
x minus twenty कैसे आया?
two.
सिर्फ इस वाले पार्ट का बताओ ना जहां पर रेजिस्टेंस आ रहा है, उस वाले पार्ट का।
X minus fifteen minus twenty.
Very good, divided by two.
Two.
ये हो गया टोटल करंट। देखो potential divided by current, total potential divided by current, potential, सब ये सब किसके बराबर होगा? ये सब जीरो के बराबर होगा। जीरो के बराबर क्यों होगा? क्योंकि current at the junction point कितना होता है? जीरो होता है।
Zero.
तो यार बस मैं इतना ही तो कह रहा हूँ, इस इक्वेशन को सॉल्व कर दो और मेरे को एक्स की वैल्यू बता दो। क्या बता दोगे एक्स की वैल्यू अब?
Yes.
चलो done, try to solve it and calculate the value for x. मेरे को ऐसा लगा क्वेश्चन सबको क्लियर नहीं हुआ है, मेरे को ऐसा फील आ रहा है पूरा पूरा।
Sir हो गया।
हो गया है, चलो भाई फिर तो बढ़िया है। किसी को यार लगे कि सर ये डाउट हुआ नहीं कुछ समझ में आ रहा तो प्लीज बता देना। इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व, इक्वेशन को सॉल्व कर लो जो मैंने नीचे इक्वेशन लिखी है स्क्वायर ब्रैकेट में, और एक्स की वैल्यू बता दो कि भैया एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, बस वही आपका आंसर है।
नाइन्टी।
जो भी आ रहा हो। एक्चुअली मैंने क्वेश्चन में एक गलती कर दी, जो क्वेश्चन में गिवन है ना ये माइनस फिफ्टी गिवन है, मैंने थोड़ी सी गलती कर दी है, तो हमारा आंसर और जो एक्चुअल में जो आंसर है वो थोड़ा सा चेंज आएगा, क्योंकि जो क्वेश्चन में गिवन था ये माइनस फिफ्टी था।
So ninety by six.
जो भी आ रहा हो आप मैच कर लेना, ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, कर लोगे ना कैलकुलेट अपने आप?
Yes.
Yes.
डन, ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। Calculate the value of x, next class में डिस्कस करेंगे किस किस का आंसर मैच कर रहा है या नहीं कर रहा। चलो नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाते हैं। अगर सबको ये क्लियर है तो नेक्स्ट टॉपिक बढ़ जाऊँ ना?
Yes sir.
Yes sir.
चलो डन।
Yes sir.
नेक्स्ट टॉपिक तो भैया इससे भी ज्यादा सिंपल है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास किरचॉफ रूल्स। किरचॉफ रूल आप सबको पता ही होगा किरचॉफ के कितने रूल्स हैं?
Two.
टू।
दो रूल है। एक रूल को हम कहते हैं लूप रूल और एक रूल को हम कहते हैं जंक्शन रूल, जो हमने पहले से ही अप्लाई करना सीख रखा है। जंक्शन रूल में क्या होता है कि भैया current in is equal to current out होता है, मतलब current at the junction point will always be zero.
प्रकुल यार तुम्हारी बात सही है कि तुम चाह रहे हो कि कल करें, <laughs> लेकिन अभी यार टाइम सिर्फ एट टेन हुए हैं, बीस मिनट पहले कैसे छोड़ दूं यार। एट फिफ्टीन, चलो पांच मिनट और पढ़ लोगे?
यस.
चलो डन डन, पांच मिनट और पढ़ लो, ज्यादा टाइम नहीं, सिंपल चीज। हाँ तो मैं रिपीट कर देता हूँ, किरचॉफ रूल के अकॉर्डिंग हमारा पोटेंशियल का सबका सम, ये समेशन साइन है, सबका पोटेंशियल का सम किसके बराबर होना चाहिए? जीरो। लेकिन किसके अंदर? एक लूप के अंदर। लूप का मतलब क्या होता है? लूप का मतलब होता है एक Close path.
Closed path.
और दूसरा जंक्शन रूल, जंक्शन रूल के अकॉर्डिंग जितना करंट एंटर करेगा उतना ही करंट आउट होना चाहिए। और दूसरी चीज आपको क्या याद रखनी है, जो मैंने आपको कल की क्लास में बताई थी कि अगर करंट कभी भी हाई टू लो फ्लो कर रहा है तो मैं उसको क्या लूंगा?
Negative.
Negative. और अगर कभी भी कोई चीज लो टू हाई फ्लो कर रही है तो क्या लूंगा मैं उसको?
Negative.
पॉजिटिव लूंगा। बस इसी चीज को हमें थोड़ा सा अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है एक बस एग्जाम्पल से देख लेते हैं, उसके बाद that's it, उससे ज्यादा नहीं खींचूंगा प्रफुल्ल, टेंशन ना लो। डायग्राम जान पूछ के बड़ा बना रहा हूं ताकि आपको जो भी मैं मार्क करूं वो सब क्लियरली नोटिसेबल हो। किरचॉफ रूल सर ने उसमें भी पढ़ाया था क्या आपको कैपेसिटर्स में?
No sir.
नहीं पढ़ाया, ठीक है। याद रखना किरचॉफ रूल हर चीज के लिए एप्लीकेबल है, चाहे कैपेसिटर हो चाहे रेजिस्टेंस हो, आप हर जगह अप्लाई कर सकते हो, लेकिन जनरली हम इसको करंट इलेक्ट्रिसिटी में ही पढ़ते हैं। चलो मैं फटाफट क्वेश्चन ड्रॉ कर लेता हूं पहले, फिर बकवास करेंगे अपनी आराम से बैठ के, जो हम करते रहते हैं। और ये थ्री ओम्स, ये बैटरी थ्री वोल्ट और लास्ट वन वोल्ट वन ओम। चलो डन। अब आप सबसे पहले मेरे को ये देख के बताओ, इस क्वेश्चन में, इस डायग्राम में आपको टोटल कितने क्लोज पाथ दिखाई दे रहे हैं? चलो बताओ।
थ्री।
Two.
तो याद रखो भैया, इस डायग्राम में टोटल आपके पास तीन क्लोज लूप्स आ रहे हैं। कौन कौन से तीन क्लोज लूप्स आ रहे हैं भैया? एक आ रहा है ए बी डी, एक आ रहा है मेरे पास बी सी डी, और एक आएगा मेरे पास पूरा ए बी सी डी, बीच वाले को काट देंगे तो। क्या ये बात क्लियर हो गई?
Yes sir.
अब किरचॉफ रूल की सबसे अच्छी बात क्या है, किसी भी एक बैटरी से करंट को फ्लो कराना स्टार्ट कर दो, किसी भी एक बैटरी से जिससे आपका मन करे। तो मेरे को बताओ कौन सी बैटरी से करंट फ्लो कराना स्टार्ट करूं? One volt, two volt, one volt, three volt.
One volt वाली।
चलो वन वोल्ट वाले से। तो मैं क्या कर रहा हूं, इससे सपोज करंट फ्लो कराना स्टार्ट कर रहा हूं, भैया ध्यान दे लेना। इससे मैंने करंट फ्लो कराया, करंट ऐसे ट्रेवल करेगा, ऐसे ट्रेवल करेगा। यहाँ पे करंट की वैल्यू सपोज मैंने ले ली आई, तो यहाँ पे भी करंट की वैल्यू आई होगी, लेकिन यहाँ पे जंक्शन आ गया, जंक्शन पे करंट डिवाइड हो जाता है, तो यहाँ पे करंट हो जाएगा I one और यहाँ पे करंट कितना हो जाएगा
I two.
Two.
I two और आई टू की वैल्यू होगी total current minus I one क्योंकि कुछ पार्ट इधर गया है रिमेनिंग पार्ट इधर गया है। क्या मैंने कुछ गलत लिखा?
No sir.
No sir.
No sir.
बोल भी मत देना, सही लिखा है। खैर, मज़ाक कर रहा हूँ। चलो, अब आ जाओ हाई और लो पॉइंट्स मार्क करने हैं, फटाफट। ये बैटरी का हाई है, ये बैटरी का लो है, ये बैटरी का हाई, ये लो, ये हाई, ये लो, ये हाई, ये लो। करंट इस तरीके से फ्लो कर रहा है तो ये वाला पॉइंट क्या होगा?
हाई
ये वाला पॉइंट लो।
लो
Low.
करंट नीचे आ रहा है, करंट नीचे आ रहा है तो ये वाला पॉइंट,
High.
high to
ये वाला पॉइंट,
Low.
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 ये वाला पॉइंट,
High.
High.
ये
Low.
Low.
ये वाला पॉइंट,
Low.
बढ़िया, ये वाला पॉइंट हाई, क्योंकि करंट नीचे की तरफ़ फ्लो कर रहा है। क्या सबको हाई लो मार्क करना आ गया?
Yes.
Yes sir.
Yes, sir.
बढ़िया, बस एक लास्ट स्टेप। प्रकुल कह रहा है कब खत्म होगा, कब खत्म होगा। लास्ट स्टेप भाई, बस इतना करना है, इस लूप के अंदर सारे पोटेंशियल की वैल्यू लिखनी है, इस लूप के अंदर भी सारे पोटेंशियल की वैल्यू लिखनी है। डायरेक्शन आपकी मर्जी है कि आप इसको क्लॉकवाइज लो या एंटी क्लॉकवाइज लो, कंप्लीटली आपकी मर्जी है। तो मेरे को बताओ ऊपर वाले लूप में मैं डायरेक्शन क्या लूं, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, आपकी मर्जी, बताओ।
Anti clockwise.
So clockwise.
clockwise
Clockwise.
मेजोरिटी लोगों ने क्लॉकवाइज कह दिया, तो मैं यहाँ पे ऐसे क्लॉकवाइज लेता हूँ। ये हो गई डायरेक्शन मेरी क्लॉकवाइज की। क्लॉकवाइज मतलब ऐसे जा रहा हूं मैं, ऐसे इक्वेशन लिखना शुरू करूंगा मैं। नीचे वाले में बताओ, नीचे वाले में क्या डायरेक्शन लूं मैं?
So anti-clockwise.
Anti clockwise. चलो सबकी एक एक बात मान लेते हैं। नीचे वाले में मैं एंटी क्लॉकवाइज लिखना चालू करूंगा, मतलब ऐसे इक्वेशन लिखूंगा कुछ। एंटी क्लॉकवाइज मतलब हो गया ऐसे। चलो ऊपर वाले लूप में आता हूं, लूप ए बी डी, बस एक लूप की बात करूंगा प्रकुल, टेंशन मत लो। नेक्स्ट लूप आप अपने आप लिख के होमवर्क में दे दूंगा। मेरे को सबके पोटेंशियल लिखने हैं। मेरे को बताओ ऊपर वाले लूप में टोटल कितने एलिमेंट दिख रहे हैं, कितने एलिमेंट? एक, दो, तीन और चार।
five.
ये बात क्लियर हो गई?
Yes sir.
चारों का पोटेंशियल लिख दो। तो सबसे पहले वाली इस बैटरी से शुरू कर देता हूं मैं, बाकी मर्जी आपकी, आप कहीं से भी शुरू कर सकते हो। मेरे को बताओ इस बैटरी का पोटेंशियल कितना है?
Sir two ohm भी है जो बीच में रेजिस्टेंस है।
अच्छा हाँ सॉरी, टू ओम्स भी है। टोटल एक, दो, तीन, चार, पांच हो गए, माई मिस्टेक, पांच एलिमेंट्स हो गए। तो मेरे को बताओ इस बैटरी का वोल्टेज कितना है? वन।
One.
One.
तो मेरे को, मैं नीचे से ऊपर जा रहा हूं, मतलब मैं लो से हाई गया, लो से हाई गया तो प्लस वन लिखूं या minus one?
Plus one
Plus one.
Plus one.
Plus one, बढ़िया। फिर मैं ऐसे गया, जब मैं ऐसे गया तो मैं जा रहा हूं हाई टू लो, तो इसका पोटेंशियल क्या लिखूं?
Minus minus
Minus two.
minus two
Minus.
बढ़िया। अब रेजिस्टेंस पे आ जाओ, रेजिस्टेंस में भी मैं ऐसे जा रहा हूं हाई टू लो, तो क्या लिखूं?
minus
minus
Minus two.
माइनस।
Minus two.
अब इसका टू नहीं लिखूंगा, पोटेंशियल लिखना है। इसका पोटेंशियल टू था, इसका पोटेंशियल वन था, इधर टू तो रेजिस्टेंस है, तो इसका पोटेंशियल होगा इस पे जो करंट फ्लो कर रहा है आई और इसका रेजिस्टेंस, दैट इज टू।
क्लियर हो गया?
Yes sir.
Yes, sir.
फिर मैं आया नीचे, जब मैं नीचे आया तो भी मैं हाई से लो जा रहा हूं, तो नेगेटिव लिखूं या पॉजिटिव?
Sir negative.
Negative.
कितना करंट फ्लो कर रहा है,
I one.
I one.
कितना रेजिस्टेंस है?
Two.
To.
Two.
भैया अभी तक मैंने चार लिखे, ये बच गया, ये वाला बच गया, ये बच गया। मैं जा रहा हूं फिर से नीचे से ऊपर, क्योंकि क्लॉकवाइज डायरेक्शन ली है, नीचे से ऊपर जा रहा हूं तो हाई टू लो जा रहा हूं, तो नेगेटिव या पॉजिटिव?
Sir negative.
Negative.
Negative. यहां पे करंट कितना फ्लो कर रहा है भैया? जितना करंट बैटरी से निकला उतना ही करंट बैटरी में एंटर करना चाहिए, तो I flow कर रहा है, तो आई रेजिस्टेंस वन, मैंने सबका पोटेंशियल लिख दिया, इन सबका सम किसके बराबर होना चाहिए?
I.
Zero.
Zero के बराबर। चेक कर लो इक्वेशन वन लिखना समझ में आया या नहीं आया।
Zero.
Yes sir.
Done.
Yes.
Yes sir.
अगर सबको इक्वेशन वन लिखना समझ में आ गया है तो क्या आप नीचे वाले लूप के लिए इक्वेशन लिख दोगे?
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
तो अब मैं आपको एक चीज होमवर्क के लिए दे रहा हूं, ध्यान रखो क्या क्या चीजें होमवर्क के लिए दे रहा हूं। पहली चीज, एक तो वो पिछले वाले क्वेश्चन में एक्स की वैल्यू तो फाइंड करनी ही करनी है। दूसरी चीज, आप क्या करोगे, इस नीचे वाले लूप की इक्वेशन लिखोगे, आपके पास इक्वेशन आ जाएगी। आप फर्स्ट वाली इक्वेशन और जो नीचे वाली लूप की इक्वेशन बनाओगे इक्वेशन टू, उन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आई और I one की वैल्यू दोगे। क्या कर सकते हो उतना काम?
Yes.
Yes sir.
चलो डन।
Yes, sir.
तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। हाँ बोलो, कोई कुछ बोल रहा था? नहीं, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। बस इतना होमवर्क कंप्लीट कर लेना ताकि नेक्स्ट क्लास में ज्यादा टाइम वेस्ट ना हो, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में फिर से ये क्वेश्चन को आगे करना पड़ेगा। तो भैया डन डना डन, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।
Thank you sir.
Bye sir.
Okay यार, तो भैया टाटाज, bye bye, take care and.